नमस्कार, Mausam Station में आपका स्वागत है। इस समय की बात करें तो देश के कई इलाकों में बादलों की चहलकदमी है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किन किन इलाकों में ज़बरदस्त क्लाउडिंग चल रही है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि क्या स्थिति है। और यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, अगर हम उसको देखें तो पूर्वी उत्तर प्रदेश के एक बड़े इलाके में हम कह सकते हैं कि बादलों की धमाचौकड़ी चल रही है और कई इलाकों में बारिश का सिलसिला चल रहा है। इसी तरीके से बिहार में हम कह सकते हैं लगातार लाइटनिंग और क्लाउडिंग के साथ कई जगहों पर बारिश हो रही है। झारखंड में भी वही स्थिति है, छत्तीसगढ़ की बात करें तो वहाँ पर भी यही स्थिति है और मध्य प्रदेश की बात करें तो आप देख सकते हैं एक बड़े इलाके में लगातार क्लाउड एक्टिविटी है और विदर्भ के एक बड़े इलाके में इस समय बादलों की धमाचौकड़ी जारी है। तो ये स्थिति लगातार बनी हुई है, लेकिन इन सब के बीच एक जो बड़ी चीज़ है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। चाहे वो पूर्वी उत्तर प्रदेश का नेपाल से लगा हुआ इलाका हो, काठमांडू हो, इन सारी जगहों पर बादलों की आवाजाही ज़बरदस्त तरीके से चल रही है। इसके अलावा उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर के लिए भी चिंता बढ़ गई है और चिंता बढ़ने के पीछे जो सबसे बड़ी वजह है वो वजह है कि समय से पहले इन इलाकों में मानसून का पहुंच जाना, क्योंकि हिमालय के बड़े इलाके में मानसून पहुंच चुका है। लिहाजा तमाम लोग जो कई जगहों पर जाने की सोच रहे होंगे, अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश को टूरिस्ट के लिए खोल दिया गया है। इसी तरीके से बहुत से लोग उत्तराखंड जा रहे हैं, जम्मू कश्मीर जा रहे हैं, लद्दाख जाने की सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बुलेटिन काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि हिमालय पर्वत पर क्या-क्या होने जा रहा है अगले पूरे हफ्ते की अगर हम बात करें तो किन-किन इलाकों में कैसा रहेगा मौसम। तो आइए शुरू करते हैं कि पहाड़ों पर क्या होने जा रहा है। तो यहाँ पर एक पूरा बुलेटिन है जिसमें हम आपको बताएंगे। जैसे कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में अगले दो दिनों तक थंडर स्टॉर्म और साथ ही साथ हैवी रेनफॉल की वार्निंग दी गई है। उसके बाद 17 और 18 तारीख को कोई वार्निंग नहीं है। लद्दाख और गिलगित जाना बहुत आसान है क्योंकि वहाँ पर क्या स्थिति है, मौसम एकदम बढ़िया रहेगा, साफ रहेगा। जम्मू की बात करें तो थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग की एक्टिविटी रहेगी, गस्टी विंड्स और हैवी रेनफॉल की बात यहाँ की जा रही है और ये स्थिति 16 तारीख तक रहेगी, यानी 16 जून, और उसके बाद मौसम साफ हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो थंडर स्टॉर्म और हैवी रेनफॉल की जो स्थिति है वो हम कह सकते हैं 16 जून तक है, उसके बाद मौसम साफ हो जाएगा। ये हाई हिल्स के रीजन की बात कर रहे हैं। लोअर हिल्स की अगर बात करेंगे तो यहाँ थंडर स्टॉर्म की एक्टिविटी हम कह सकते हैं 17 जून तक है। उत्तराखंड के लिए चिंता की बात है क्योंकि अगले 24 घंटे में हैवी रेनफॉल कई जगहों पर होगी और हम कह सकते हैं 18 जून तक ये एक्टिविटी जारी रहेगी। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी चिंता की बात है वो हम कह सकते हैं कि उत्तराखंड के लिए है और हिमाचल की बात करें तो अगले 24 से 48 घंटे वहाँ के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो आइए हम आपको दिखाते हैं कि किन-किन इलाकों के लिए अगर हम मैप के जरिए समझना चाहें कि कहाँ के लिए वार्निंग है तो कैसे आपको साफ-साफ समझ में आएगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं ये, ये 14 तारीख की स्थिति है। चौदह तारीख यानी आज से, आज की बात की जा रही है। यहाँ पर कश्मीर, जम्मू और गढ़वाल रीजन, कुमाऊं रीजन, इन सब के लिए हम कह सकते हैं कई जगहों पर फेयरली वाइड स्प्रेड रेन होनी है। पंद्रह तारीख की बात करें तो हम कह सकते हैं कि पंद्रह तारीख के लिए अगर हम देखें तो यहाँ गढ़वाल और कुमाऊं में हम कह सकते हैं ज़्यादातर जगहों पर बारिश होने की संभावना है। और हिमाचल में चाहे वो लोअर हिल्स हो या हाई हिल्स, हाई हिल्स का मतलब हुआ कि ट्राइबल बेल्ट है, मनाली हो गया, किन्नौर हो गया, साथ ही साथ हम कह सकते हैं चंबा से ऊपर के जो इलाके हैं उन सब जगहों पर बारिश होने की संभावना है। जम्मू में भी हम कह सकते हैं कि कई जगहों पर बारिश होगी, कश्मीर में भी होगी, लेकिन लद्दाख और गिलगित पूरी तरीके से साफ रहेंगे। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर हम वार्निंग की बात करें तो मौसम विभाग ने गढ़वाल और कुमाऊं के लिए एक तरीके से ऑरेंज वार्निंग दी हुई है। कई जगहों पर वेरी हैवी रेन या स्नोफॉल ऊंचाई वाले इलाकों में हो सकती है। और बाकी जगहों की बात करें अगर हिमाचल की, तो यहाँ कहा जा रहा है कि हैवी रेन हो सकती है कुछ इलाकों में। इसी तरीके से कश्मीर और जम्मू के लिए भी हैवी रेन की बात पंद्रह तारीख को की जा रही है। अगर हम सोलह तारीख की बात करें तो सोलह तारीख को कश्मीर और जम्मू में मौसम साफ रहेगा। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर, लाहौल स्पीति और दूसरी जगहों की बात करें जो हाई हिल्स हैं वहाँ पर मौसम साफ रहेगा, कोई वार्निंग नहीं है। कहीं कहीं अगर कोई बारिश हो जाए तो हो जाए, वरना बारिश नहीं है। अगर लोअर हिल्स की बात करें तो जैसे शिमला, कसोल या इन सब जगहों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ फेयरली वाइड स्प्रेड रेन हो सकती है। गढ़वाल और कुमाऊं के लिए वार्निंग हम कह सकते हैं है, क्योंकि यहाँ पर कई जगहों पर अच्छी बारिश होने का अनुमान है। सोलह तारीख को ही अगर हम देखें तो कई जगहों पर यहाँ पर एक तरीके से अलर्ट दिया गया है, आप इन इलाकों में जाएं तो सावधान रहें। सत्रह तारीख की अगर हम बात करें तो सत्रह तारीख सिर्फ गढ़वाल और कुमाऊं के लिए थोड़ा चिंताजनक है, बाकी जगहों के लिए कोई चिंता की बात नहीं है। और यहाँ पर सत्रह तारीख को ही गढ़वाल और कुमाऊं के लिए एक तरीके से सतर्क रहने की बात कही है और हिमाचल प्रदेश में लोअर हिल्स की बात की जा रही है। और अट्ठारह तारीख की अगर हम बात करें तो अट्ठारह तारीख को कमोबेश कहीं कहीं बारिश हो जाए तो हो जाए, लेकिन गढ़वाल और कुमाऊं पूरी तरीके से सेफ रहेंगे, यहाँ पर एक्टिविटी कम होगी। तो ये देखिए किस तरीके की एक्टिविटी है। तो यहाँ पर निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि अगले तीन दिन हम कह सकते हैं कि जो कुमाऊं और गढ़वाल के रीजन के लिए, खासतौर पर उत्तराखंड के लिए सतर्क रहकर रहने वाली है, क्योंकि कई इलाकों में हैवी रेन हो सकती है। इसी तरीके से हिमाचल प्रदेश की बात करें तो अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे कई जगहों पर बारिश हो सकती है या इस तरीके का मौसम हो सकता है जो टूरिस्ट के लिए परेशानी पैदा कर सके। लिहाजा जाने से पहले इस बुलेटिन को ज़रूर देखें, जिससे आपको सही-सही जानकारी मिल सके। तो देखते रहिए Mausam Station, फिर मिलेंगे दोबारा।